हेलो दोस्तों, नमस्ते, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आप, आप सबको मैं अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मार्च फर्स्ट है, तो इस मंथ की एक नई शुरुआत होनी चाहिए और आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं कि आपके लाइफ में वो ढेर सारी खुशियाँ हो, ठीक है, जो आप चाहते हो। तो जिस तरह से मैंने मैनिफेस्ट किया आप सब के लिए, उसी तरह आज की एनर्जी में हमेशा मैनिफेस्टेशन करें कि वो चीज़ आप रिसीव कर रहे हो, ठीक है। आज के दिन जैसे मैंने आपको मैनिफेस्ट किया कि आपके लाइफ में सारी खुशियाँ मिल रही है, उसी प्रकार आपको अच्छे से मैनिफेस्ट करना है, चाहे वो आपका लव लाइफ हो, आप दोनों का रिलेशनशिप हो, या करियर हो, या आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो, ठीक है। हमेशा प्रेजेंट में मैनिफेस्ट करें। और मैं आप सबको क्यों कह रही हूँ, आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। तो ये शुभकामनाएं उनके लिए है कि जो खुशी डिजर्व करते हैं, रिस्पेक्ट डिजर्व करते हैं, प्यार डिजर्व करते हैं, तो आपको पहले से ही वो चीज़ दिया जा रहा है, यानी कि आपको वो विशेष भेजी जा रही है। तो यहाँ पे रिसीव कीजिए, हमेशा पॉजिटिव रहें, ठीक है। तो आज <clears throat> मार्च फर्स्ट है, तो कुछ अपने लाइफ में भी चेंजेस लेकर आएँ, पॉजिटिव रहें और पॉजिटिव रहें और पॉजिटिव रहें। मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि ज़िंदगी में बहुत स्ट्रगल होते हैं, लेकिन इंसान टूटता नहीं है, हारता नहीं है। और देखिए, अगर आपके अंदर कहीं ना कहीं एक डिवाइन पावर है, तो अगर आप खुद को समझ रहे हो कि आपके अंदर वो पावर, वो लाइट है, तो आप ज़रूर खुद को हील कर पाओगे, दूसरों को समझ पाओगे, लाइफ में बैलेंस कर पाओगे। इसलिए कभी भी हर इंसान की बात की जाए जो आपके लिए बुरा कर रहा है, बुरा सोच रहा है, आप क्या सोचते हो कि जो इंसान आपके लिए बुरा कर रहा है, बुरा सोच रहा है, क्या वो अच्छे कर्मा क्रिएट कर रहा है? अगर वो बंदा या बंदी इस वक्त आपके सामने बहुत खुश है, बहुत हैप्पी है और आपको जेलसी फील करा रहा है, या कोई भी हो सकता है, ऐसा नहीं है, बहुत लोग होते हैं, तो यहाँ पे इतना समझे कि उनका पिछले जन्म का कर्म जो था वो अच्छा था, वो इसलिए हैप्पी हैप्पी हैं। लेकिन किसी तरह वो इंसान या कुछ लोग आपको ट्रिगर कर रहे हैं, आपके खिलाफ साजिश रचते हैं, आपके प्यार, आपके रिलेशनशिप में गलत फहमियाँ पैदा करते हैं। तो इतना याद रखिए कि हमेशा कि वो पिछले जन्मों का कर्म है जो इस वक्त वो एंजॉय कर रहा है या कर रही हैं, जो भी लोग हैं। लेकिन जो आपके साथ कर रहे हैं वो फिर से इसी जन्म में भी उनको कर्मा मिलेगा।
याद रखिए, जिस दिन आप जान जाओगे ना इस एनर्जी को, इस वाइब्रेशन को, तो आप धीरे धीरे खुद को बदलना शुरू कर दोगे, ठीक है। <clears throat> तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ। आज सुबह सुबह आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है आपके लिए। तो आज मार्च का महीना है, आज पहला दिन है, तो चलिए रिलैक्स हो जाइए। देखती हूँ क्या मैसेज देना चाहते हैं, करंट सिचुएशन क्या है, मूड कैसा है, एक्शन क्या होगा। एंजल्स प्लीज गाइड करें। फर्स्ट मार्च, चलिए रिलैक्स होइए। हे प्रभु, हे कृष्ण, हे गोविंद, जय श्री राम सीताराम, जय माँ काली शेरा वाली नौ दुर्गे माँ, जय महाकाल, जय बाबा बजरंगबली, जय श्री राम सीताराम। रियूनियन के कार्ड्स गिरे, रिसीव कीजिए, ठीक है, रिसीव कीजिए, हमेशा प्रेजेंट में रिसीव कीजिए, ठीक है। एनर्जी कहती है हमेशा पॉजिटिव रहना, क्योंकि हर इंसान एनर्जी पे ही डिपेंड करता है। हम्म, इनसिक्योर, इनसिक्योर हैं, हाँ, थोड़ा गिल्ट रिग्रेट तो होना ही है, क्योंकि अगर उन्होंने हंड्रेड परसेंट की अगर चोट पहुंचाई है, आपके साथ कुछ गलत किया है, चीजें छुपाई हैं, तो आपका सामना शायद वो नहीं कर पा रहे, लेकिन उन्हें मिलना है आपसे। जो जैसा करता है उसको वैसा ही फल मिलता है। एंजल्स प्लीज गाइड करें, क्या मैसेज देना चाहते हैं आपके पार्टनर, व्यूवर्स के पार्टनर्स, मेरे व्यूवर्स को क्या मेडिटेशन आया है, क्या मैसेज देना चाहते हैं। I am coming soon, आ रहे हैं आपके पर्सन, इसलिए बी पॉजिटिव बी स्ट्रांग, क्योंकि I am coming सून के साथ साथ आया है, पहला ही कार्ड है रीयूनियन, ठीक है। तो रीयूनियन, अबंडेंस, पीस और शांति की खोज में है, नो नथिंगनेस। याद रखिए dear, one minute one minute one minute one minute, थोड़ा सा धुंध हो गया है। एंजल्स प्लीज गाइड करें। यू आर माई एंजल, जो तू मेरा हमदर्द है, मिलना चाह रहे हैं। Charity, blessings, law of karma, ठीक है। Don't ignore me, I want you and I need you. चाहत भर रही है कि होने लगा तुमसे प्यार है। You are my soulmate. I am sorry, please forgive me, I love you and thank you. क्योंकि आप देख रहे हो इनसिक्योरिटी की भी एनर्जी आई है, कास्ट इश्यू, ट्रैवलिंग, Travelling, passionate new start, meditation, insecure, confused, <clears throat> legal issue और बॉटम द डेक से I am coming soon. देखिए यहाँ पे अबंडेंस की जो वाइब्रेशन आई है वो है सारी खुशियाँ आप में अवेलेबल है। कहने का मतलब आपके पार्टनर लाइफ की सारी खुशियाँ देना चाहते हैं, ठीक है। इसमें हर कुछ आ रहा है, सिर्फ पैसा नहीं। देखिए लग्जरी जो लाइफ होती है या जहाँ वीनस स्ट्रांग होता है तो कहीं ना कहीं द एम्प्रेस की एनर्जी आती है। तो द एम्प्रेस की एनर्जी क्या है? वीनस स्ट्रांग है, उसके पास सब कुछ है। तो आपके पार्टनर भी आपको उसी रूप में देखते हैं, अबंडेंस, और आपके लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं। शायद अगर आप लोग में किसी प्रकार का कंफ्यूजन या ट्रस्ट इशू है तो बाबू यहाँ पे कहना चाहूँगी कि आपके पार्टनर खुद उन्हें शर्म आ रही है, आपका सामना नहीं कर पा रहे हैं। या हो सकता है कि किसी तरह से आपने फाइनेंशियली सपोर्ट की है, ठीक है, लेकिन आपके पर्सन जो आपके बारे में सोचे हैं और इनसिक्योर क्यों हैं, कंफ्यूज्ड क्यों हैं, अबंडेंस की एनर्जी है। माफ़ी क्यों मांगना चाहते हैं? मुझे लग रहा है इस पर्सन को यह एहसास हो रहा है, ठीक है, कि आप दिल के बहुत अच्छे हो, क्योंकि अबंडेंस एम्प्रेस की एनर्जी में भी आती है। तो कहीं ना कहीं देखिए आप हो बहुत अच्छे, ठीक है, और आप दोनों में ट्रस्ट इशू भी है या कोई तीसरा है कंफ्यूज्ड, यानी two of pentacles two of swords, Libra, Aquarius, Gemini, Capricorn, Taurus, Virgo. तो देखिए यहाँ पे इस पर्सन के अंदर आपके लिए प्यार है और आपके बारे में भी काफी अच्छा सोचते हैं। आपका नेचर बहुत खूबसूरत है। इस इंसान को आप अपने पार्टनर को आपने बहुत हेल्प की है, कभी भी आप पीछे नहीं हटे हो, चाहे वो प्यार हो, रिस्पेक्ट हो, या इनकी हीलिंग हो, या इनकी ज़रूरत हो, आपने हर वक्त इनकी हेल्प की है, आप कभी पीछे नहीं हटे हो। जब भी ज़रूरत हुई है आप खड़े रहे हो। यहाँ पे आपका नेचर एंड स्वभाव बहुत अच्छा है उनकी नज़रों में। सबसे बड़ी बात, जो तू मेरा हमदर्द है, यू आर माई एंजल, तो आपके अंदर एक हीलिंग भी है जो उन्हें खुश करती है, पीस और शांति देती है।
अगर उन्होंने आपके साथ कुछ गलत किया है, आपको हर्ट किया है या आपके ट्रस्ट को तोड़ा है, जब कमिटमेंट की बात आई, साथ रहने की बात आई, तो इन्होंने हो सकता है कि अपने प्रॉमिस को तोड़ा भी है, तो कहीं ना कहीं इन्होंने आपको हर्ट किया है। अगर आपके साथ उन्होंने गलत किया है, गलत बोला है, पलट कर जवाब दिया है और वो चीज़ आपको पेन दे रहा है या फिर किसी प्रकार का वो चीज़ आपके बा मन में वो बातें चलती है, तो आज कहीं ना कहीं इस पर्सन को ऐसा लग रहा है कि आप दिल से ही बहुत खूबसूरत हो, लेकिन यहाँ पे आपके पार्टनर आपके साथ गलत नहीं करना चाहते, इसलिए आज ये पर्सन आपसे माफी मांगना चाहते हैं। इनसिक्योर हैं, रिग्रेट गिल्ट होता है, शर्मिंदगी होती है। ये आपको हर्ट करना नहीं चाहते से आपके नेचर को ये बखूबी समझते हैं कि आप बहुत जल्दी टूट जाते हो और प्यार उनसे जरूरत से ज्यादा करते हो, लेकिन आपके बात करने का अंदाज, बात हो प्यार हो, जो आपके अंदाज है उसमें एक बहुत पॉजिटिविटी है और हीलिंग वाली वाइब्स है। अगर इस पर्सन को गुस्सा भी आता है तो आप गुस्से को सह जाते हो। अगर ये आपसे फाइट करते हैं तो आपको उनकी फाइटिंग, उनको ट्रिगर करना आपको हर्ट करता है, आप सोते भी नहीं हो, ठीक है। तो हो सकता है आपको ऐसा लगता है कि आपके पर्सन आपके साथ ज़्यादा टाइम, ज़्यादा तक, ज़्यादा समय तक आपके पास टाइम स्पेंड करें। आप ही उनके लिए काफ़ी पैशनेट हो जितना वो आपके लिए पैशनेट है। तो आपके पार्टनर टाइम टेबल को लेकर भी चलते हैं, टाइम टेबल को भी फॉलो करते हैं, लेकिन ये चीज़ उन्होंने नोटिस भी किया है और ये काफ़ी सोच भी रहे हैं। इन्हें भी लगता है कि कभी-कभी आप उनके नज़र से ओझल ना हो, बट सिचुएशन आकर कंफ्यूज कर देती है, या फिर इनके लाइफ में अगर कंफ्यूजन है तो हो सकता है ये पर्सन के लाइफ में कोई तीसरा हो, चाहे इनका करियर हो, जॉब हो, स्टडी हो, मैरिड हो, पेरेंट्स हो, या इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, या फिर करियर हो, वो बीच में आता ही है। और आप दोनों के लिए कहीं ना कहीं करियर भी बीच में आता है। हो सकता है कि आप दोनों एक दूसरे के लिए अच्छा वक्त नहीं निकाल पा रहे हो।
लेकिन आप बहुत दिलचस्प इंसान हो, आप बहुत खूबसूरत इंसान हो, आप जैसे उनके लाइफ में एक ब्लेसिंग्स हो, उनके अच्छे कर्मों का रिजल्ट फल आप हो। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपके बारे में बहुत सुंदर सोचते हैं, बट कुछ उनका ईगो, उनका स्वभाव कहीं कहीं ऐसे शब्द को इस्तेमाल कर देता है, कुछ कंफ्यूजन क्रिएट कर देता है, जहाँ आप एक दूसरे को इग्नोर भी करने लगते हो। जहाँ अभी बहुत सारे व्यूअर्स आप हो सकता है कि उन्हें इग्नोर कर रहे हो क्योंकि आपको न्याय चाहिए, आपको जस्टिस चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी बात हो गई, लेकिन इस पर्सन के अंदर कंफ्यूजन इस बात का है कि किसी प्रकार का टू ऑफ पेंटिकल्स या टू ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पे कंफ्यूजन की वाइब्रेशन है, लीगल इशू है। तो यहाँ पे आपके पार्टनर के लाइफ में कोई थर्ड पार्टी इशू है जहाँ उनके लाइफ में किसी प्रकार का लीगल इशू चल रहा है, चाहे वो टॉक्सिक रिलेशनशिप में हो या किसी और प्रॉपर्टी से रिलेटेड या किसी न किसी रूप में लीगल इशू चल रहा, ठीक है। लेकिन आपके पार्टनर की चाहत आप हो, आप प्यार हो, आप उनकी सोलमेट हो। अगर किसी प्रकार का मैरिज और कमिटमेंट में कुछ इश्यू आ रहे हैं तो यहाँ पे कास्ट इश्यू है, ये इन्हें रोकती है, कंफ्यूजन क्रिएट करती है आप दोनों के रिलेशनशिप में। तो जहाँ कास्ट इश्यू है, यहाँ पेरेंट्स हैं, बहुत सारे ऑब्स्टिकल आ जाते हैं। कुछ के लिए टॉक्सिक रिलेशनशिप है जहाँ लीगल इशू चल रहा है या प्रॉपर्टी को लेकर थोड़ा कंफ्यूजन है, हो सकता है इनके पेरेंट्स कुछ और चाहते हों, या किसी प्रकार का लीगल इशू डिवोर्स से रिलेटेड भी कुछ प्रॉब्लम्स हो रही हैं, या आप हस्बैंड वाइफ हो, अगर हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप में भी कोई तीसरा एंट्री किया है, जहाँ हो सकता है कि आपके पार्टनर लीगल इशू से तो गुजरना चाहते हैं प्रेशर पर, बट आपके साथ ऐसा नहीं करना चाहते हैं, वो आपके साथ न्याय करना चाहते हैं। उन्हें मालूम है कि आप कितना प्यार करते हो और कितनी रिस्पेक्ट करते हो, ठीक है। रही बात मैरिज और कमिटमेंट की, तो यहाँ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं जो कास्ट इशू है, लेकिन इनसिक्योर हैं कि वो आपको खुलकर कह नहीं पा रहे हैं कि करे तो क्या करे। आपसे मिलना चाहते हैं, आपके करीब आना चाहते हैं। I want you and I need you, you are my angel. उन्हें ज़रूरत है आपके प्यार की और आपके साथ की। ट्रैवलिंग, यहाँ आना चाह रहे हैं आपके पार्टनर, आपसे बात भी करना चाह रहे हैं, आपके करीब रूबरू होकर कुछ बात, कुछ मुलाकात चाह रहे वो और कह रहे you are my soulmate, you are my angel, जो तू मेरा हमदर्द है। I am sorry, please forgive me, I love you and thank you. मैं कैसे भुला सकता हूँ, मैं कैसे भुला सकती कि तुमने मुझे इतनी हेल्प की, इतना प्यार दिया है। भुलाए भूल नहीं सकता मैं, लेकिन हम्म, भुलाए नहीं भूल सकता। तो आपके पार्टनर चाह कर भी ये नहीं कर सकते कि वो आपको अपनी ज़िंदगी से निकाल दें और वो आपको भुला दें। और I am sorry, वो माफ़ी मांगना चाह रहे हैं, उन्हें माफ़ कर दीजिए। वो आपसे प्यार करते हैं और जो आपने दिया है शायद वो आपको उतना नहीं दे पा रहे हैं, जो आप बहुत कुछ डिजर्व करते हो। और ये आपके लिए मेहनत भी कर सकते हैं, मेहनत भी करेंगे, जो अबंडेंस को कह रहा है। आपने फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया है, मेंटली भी सपोर्ट किया है, अनकंडीशनल लव दिया है। आपके पार्टनर आपसे मिलना चाहते हैं, लेकिन थोड़ी शर्मिंदगी है क्योंकि उन्होंने आपसे बहुत हेल्प लिया है। चाहे वो कहा ना, आप जिस तरह से इनको हेल्प किया है, आपने हेल्प किया है, चाहे वो प्यार से क्यों ना हो, ठीक है। तो ये पर्सन देखा जाए तो कंफ्यूज हैं जीवन में, जगल कर रहे हैं लाइफ में, बट आपसे प्यार करते हैं और आपने जो दिया है वो खुद कह रहे हैं कि आप उनको सिर्फ दे रहे हो, आपको ये कुछ दे नहीं रहे। लेकिन आप जैसे पार्टनर को कौन खो सकता है। कुछ मजबूरियाँ, कुछ परेशानियाँ, कुछ ट्रस्ट इशू जरूर आप दोनों को रोकता है, या फिर किसी के पेरेंट्स या टॉक्सिक रिलेशनशिप या कुछ और, करियर या जॉब, कुछ तो ऑब्स्टिकल आ ही रहे हैं। तो आप उनकी ब्लेसिंग्स हो, ऐसा वो कहना चाहते हैं। वो आप उनकी ब्लेसिंग्स हो जो आप उनको इस जन्म में मिले हो। उनका लक सपोर्ट करता है। अगर उनकी ज़िंदगी में आप आए हो तो बहुत सारे उन्होंने भी कुछ ऐसे अनुभव किए हैं और ये पर्सन आपको खोना नहीं चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आप इग्नोर करने लगे हो, ठीक है। उन्हें लगता है कि मुझे पीस और शांति नहीं मिल रही, लेकिन तुम भी मुझे इग्नोर करो, शायद आप वो प्यार, वो अटेंशन आप नहीं दे रहे हो। कुछ व्यूअर्स आपको ऐसा भी लगता है कि आपके पार्टनर मतलबी हैं, आप कंफ्यूज्ड हो, आपको जस्टिस चाहिए, लेकिन आपके पार्टनर भी चाहिए और प्यार भी चाहिए, रीयूनियन भी चाहिए। चाहत दोनों के तरफ है, लेकिन खुलकर कुछ व्यूअर्स आप बात नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। दर्द पेन में आप भी हो तो दर्द पेन में वो भी हैं। तो आपके पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं, रीयूनियन में आना चाहते हैं। You are my soulmate, बहुत सारे व्यूअर्स आपके रिलेशनशिप में ब्लॉकेज आ रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे चैरिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी सक्षम हो आप डोनेट कीजिए। अगर आप डोनेट करते हो तो आपके करियर में, रिलेशनशिप में भी ब्लेसिंग्स आएगी। मल्टीप्लाई करके वो चीज़ आप अट्रैक्ट करोगे, ठीक है। तो charity very important. No nothingness, आपके पार्टनर खुश नहीं है ऐसा वो कहना चाहते हैं। देखिए एक खुलकर बात करने की एक कोशिश है, कंफ्यूजन है, इनसिक्योरिटी है, क्योंकि आपने दिया ही दिया है, इन्हें ऐसा अनुभव भी होता है, ठीक है। लेकिन ये पर्सन खुलकर आपसे बात करना चाहते हैं, उन्हें आपकी ज़रूरत है, नीड है, चाहत है, प्यार है। आपके पार्टनर रूबरू होना चाहते हैं और वो आ रहे हैं। पास्ट लाइफ रिलेशनशिप है, यहाँ भी दिख रहा है, बट थोड़ा सा आप लोग में ट्रस्ट इशू है, तो थोड़ा सा बैलेंस भी बहुत ज़रूरी है। पेरेंट्स की वजह से ही प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, लेकिन यहाँ मेडिटेशन है। कुछ व्यूअर्स आप लाइफ में इनसिक्योर हो, कंफ्यूज हो, स्ट्रेस ले रहे हो, विजन क्लियर नहीं हो रहे हैं, या करियर में अच्छी ग्रोथ नहीं हो रही है, आपके पार्टनर की तरफ से कोई अच्छी खासी न्यूज़ नहीं मिल रही है, तो देखिए बाबू यहाँ पे आप नेचर से कनेक्ट होएं और मेडिटेशन जरूर करें, सब कुछ बेहतर होगा, कंफ्यूजन क्लियर होगा, जो भी ट्रस्ट इश्यू है, कंफ्यूजन है, वो क्लियर होगा, ठीक है। तो आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं और कुछ वर्ष आप उन्हें मौका नहीं दे रहे हो और उनकी पीस और शांति खो चुकी है, आप बदल चुके हो। हो सकता है बहुत सारे व्यूअर्स आप खुद को बदल रहे हो, आपको जस्टिस चाहिए और खामोश हो, लेकिन प्यार आपको भी है। ट्रैवलिंग है तो ट्रैवल दिख रहा है, कॉल मैसेज दिख रहा है, रीयूनियन दिख रहा है। अगर कंफ्यूजन है तो आपके पार्टनर कंफ्यूजन दूर करना चाहते हैं बाबू, ठीक है। तो आपके पार्टनर को पीस और शांति नहीं है, खालीपन है, एक अकेलापन है, माफ़ी मांगना चाहते हैं, उन्हें माफ़ कीजिए, मिलना चाहते हैं, आप उनके सोलमेट हो। थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए, इतना साथ देने के लिए, इन्हें सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। आ रहे हैं वो, मुझे लगा अगले कुछ घंटे में बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर बातचीत कर सकते हैं। अगले कुछ घंटे में बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर ट्रैवल और रियूनियन भी चाह रहे हैं। तो अगले कुछ घंटे में बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आ रहे हैं, ठीक है। तो बिल्कुल पॉजिटिव रहें, मैनिफेस्टेशन करें। और ओ माय गॉड, देखो कार्ड भी वैसे ही गिरे हैं, लेकिन मैं लूँगी नहीं। जस्ट प्लीज गाइड करें।
श्रीमन्नारायण नारायण हरि हरि, श्रीमन्नारायण नारायण हरि हरि। जय माँ काली शेरा वाली, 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 जय माँ काली शेरा वाली। नाइट ऑफ वॉन्ड्स आ रहे हैं वो। पैशनेट, काफी पैशनेट फील कर रहे हैं आपके लिए आपके पार्टनर आ रहे हैं वो प्यार ऑफर करना चाह रहे हैं, वो इमोशंस फ्लो कर रहे हैं। देखिए मैंने क्या बोला उस कार्ड में, अवेयरनेस की एनर्जी, द हाई प्रीस्टेस की energy, the empress, sorry the empress की एनर्जी। तो आपके पार्टनर यहाँ समझ रहे हैं आपको, तुझमें रब दिखता है। ये गाना आजकल बार बार आ रहा है, पता है ना। एक न्यू साइकिल स्टार्ट हो रही है आप लोगों की। <clears throat> द वर्ल्ड है। <clears throat> ये सब पेंटिकल्स, द स्टार मिस कर रहे हैं, दुआ कर रहे हैं। देखिए किस तरह प्रेयर कर रहे हैं आपके पार्टनर। हो सकता है बहुत सारे व्यूअर्स आप उन्हें मौका नहीं दे रहे हो, लेकिन शायद अब और नहीं, मैं आ रहा हूँ, मैं आ रही हूँ। सक्सेस की एनर्जी आ गई है। अगर आप दोनों में कंफ्यूजन है तो अगर टावर भी आया है आप दोनों के बीच में, इस टावर को एंड करना चाहते हैं। बाबा रे, खाली प्यार ही ऑफर कर रहे हैं वो, बहुत दुआ कर रहे हैं, आपको मनाना चाहते हैं। अपने नेचर से भी वो थोड़ा परेशान है, ठीक है, अपने नेचर से भी वो थोड़ा परेशान है। हम्म, यहाँ Libra, Aquarius, Gemini, Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio की वाइब्रेशन, एरिस, लियो एंड सैजिटेरियस, सारे साइन हैं। मेष, सिंह और धनु, मीन, कर्क और वृश्चिक, मकर, वृषभ और कन्या, तुला, कुंभ और मिथुन, सारे साइन हैं। आज की एनर्जी में इमोशंस बहुत है, प्यार बहुत है, मिलना चाहते हैं, एक नई शुरुआत चाह रहे हैं।
आपने बहुत कुछ किया है। आपके पार्टनर कहीं ना कहीं आपको आपको अपने लाइफ में बहुत ग्रो होता हुआ देख रहे हैं, या फिर उनके लिए आप बहुत ही प्योर हो, ठीक है? आप उनके लाइफ की एक सक्सेस हो, मतलब आपके साथ टाइम स्पेंड करना मतलब बहुत सारे चार्ज हो जाना। जैसे कि सनलाइट में कहो तो आपके पार्टनर आपके अंदर जो आपकी पॉजिटिविटी है ना, उससे ये बहुत अट्रैक्ट होते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा हीलिंग होती है, ठीक है? आपको बेहद पसंद करते हैं, बेहद जिसे कहा जाता है, और काफ़ी आज पैशनेट भी फील कर रहे हैं। एक नई शुरुआत चाह रहे हैं, कंफ्यूजन क्लियर करना चाहते हैं। अगर आप दोनों के बीच में टावर भी आया है तो आपके पार्टनर उन बातों को भुलाकर एक न्यू बिगिनिंग चाह रहे हैं। लेकिन कभी-कभी इन्हें भी लग रहा है कि अपने विचार को ये कैसे बैलेंस्ड करें। हो सकता है कि आपसे बात होती है, फिर से प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, ये कुछ आपको सुना जाते हैं या एक दूसरे को आप समझ नहीं पाते हो तो ट्रिगर कर जाते हैं। लेकिन इनके मन में किसी प्रकार का जो गुस्सा है, जिद है, ईगो है, जेलेसी है, <clears throat> ये खुद को सुधारना चाहते हैं, इसको कंट्रोल करना चाहते हैं। क्योंकि जजमेंट द स्टार, देखिए पहले तो प्रेयर करें कि मैं अपने एनर्जी को ये बैलेंस्ड करें, क्योंकि अपने शब्द पे, अपने गुस्सा पे, अपने ईगो पे ये काबू नहीं रख पाते हैं और चीज़ें खराब होती है, टावर आता है और दुनिया बढ़ जाती है, ट्रस्ट इशू होता है। आपके पार्टनर दुआ कर रहे हैं और विश कर रहे हैं कि वो आपसे मिले और रिश्ते को बैलेंस करें, क्योंकि अभी भी लग रहा है कि आप लोग जगल ही कर रहे हो, लेकिन ये पर्सन इस रिश्ते में सक्सेस चाह रहे हैं, प्यार ऑफर करना चाह रहे हैं और आपको अपने दिल की बात शेयर करना चाहते हैं। अगर इन्होंने गुस्से में आकर आपको किसी तरह का पेन दिया है, दर्द दिया है, तो इन्होंने गलत किया है। शायद इनको अपनी ही खुशी की नज़र लग गई है, अपने रिश्ते को ये खुद खराब करते हैं, क्योंकि ये बार बार आपके साथ ईगो से डील करते हैं और कभी भी चिड़चिड़ापन में आपको बहुत कुछ कह जाते हैं। तो शर्मिंदगी है यहाँ इस पर्सन को, लेकिन अपने एनर्जी को ये बैलेंस करना चाहते हैं कि अपने ईगो, अपने स्वभाव को, अपने जिद को, अपने जेलसी वाली भावना को ये कैसे बैलेंस्ड करें। तो ये पूरी तरह बैलेंस नहीं कर पा रहे, लेकिन ये दुआ कर रहे हैं कि आपका आप दोनों का रिलेशनशिप बेहतर हो जाए, पहले की तरह हो जाए। ये बहुत ज़्यादा विश कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा दुआ कर रहे हैं। अगर आपने खामोशी बना ली है तो ये चीज़ इनको ट्रिगर कर रहा है।
होता ना इंसान जब गलती करता है, चीजें नहीं सुधरती है तो भगवान के दरबार पे ही जाता है। तो आज ये पर्सन की विश देखिए किस तरह द स्टार मिस भी करे, जजमेंट है, ये आपके साथ न्याय करना चाहते हैं, लेकिन ये पहले अपने ईगो को, अपने नेचर के, अपने स्वभाव को समझना चाहिए, क्योंकि ये चीज इनसे पूरी तरह बैलेंस नहीं हो पा रही, क्योंकि two of pentacles, confusion, trust issue, tower, गुस्सा, जिद, ये बार बार आप दोनों के बीच में आता है और ये चीज ये सुधार नहीं पा रहे हैं, जिस वजह से ये अपने नेचर के लिए भी प्रेयर प्रार्थना कर रहे हैं कि अपने गुस्सा पे काबू रखें, अपने जिद पे काबू रखें और ये आपको पा सके। ठीक है, तो ये आपको पाने के लिए विश भी कर रहे हैं, दुआ भी कर रहे हैं, प्रेयर प्रार्थना भी कर रहे हैं। और बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ पे ट्रैवल दिख रहा है, सक्सेस दिख रहा है, ग्रोथ दिख रहा है और आप दोनों मिलने वाले हो। द लवर्स की वाइब्रेशन है, एक न्यू साइकिल, गुड न्यूज आने वाला है, आप लोग की बात मुलाकात होने वाली है, आपके पार्टनर ऑफर करने वाले हैं, लेकिन अपने एनर्जी को ये बैलेंस करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे बहुत ज्यादा आपके पार्टनर आपकी तरफ अट्रैक्ट भी हो रहे हैं। इस टावर की वजह से कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में बहुत सारे ऑब्स्टिकल हैं, जहाँ ट्रस्ट इशू भी है, थर्ड पार्टी इशू भी है और आपके पार्टनर का गुस्सा और जिद भी है। अब इमोशंस फ्लो कर रहे हैं और ये आपकी तरफ बन संवर कर थोड़ा आपकी तरफ बढ़ना भी चाहते हैं, काफी पैशनेट फील कर रहे हैं। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आ रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे ये चीज दिखाई दे रही है, जजमेंट दुआ, दुआ हो रही है, तो आपके लिए भी जस्टिस चाह रहे हैं, प्यार ऑफर करना चाहते हैं, क्योंकि इनको सक्सेस चाहिए। आपसे फाइट कर कर, ईगो से डील कर कर क्या ये खुश रहते हैं? तो बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। तो बहुत सारे व्यूअर्स जी आपके पार्टनर आपसे मिलने आ रहे हैं, चीजें सुधारना चाहते हैं और सक्सेस चाहते हैं। अगर आप दोनों के बीच में फाइटिंग, झगड़े, टावर आया है तो एक न्यू साइकिल स्टार्ट हो रही है, दुआ कबूल की जा रही है, विश फुलफिलमेंट की एनर्जी है, सक्सेस है, ट्रैवल है, कंफ्यूजन के लिए सक्सेस, प्यार ऑफर, अपने ईगो को कंट्रोल करना चाहते हैं और आपसे मिलना चाहते हैं क्योंकि पैशनेट एनर्जी है। ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो। अगर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है उनके लिए मैं एक कार्ड निकालना चाहूंगी कि आपके पार्टनर की ट्रू इंटेंशन क्या है। आज जनवर-, जनवरी में कह रही हूँ, आज पता नहीं जनवरी में किसी का डेट ऑफ बर्थ है या कुछ खास डे है, जनवरी का मंथ है, आ गया, तो आज मार्च फर्स्ट है। तो आज के दिन मैं देखना चाहूंगी नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में अगर आप हो तो आपके पार्टनर की ट्रू इंटेंशन क्या है आपके लिए, उनके मन में क्या है आपके लिए।
लॉसेस में है, खुश नहीं है। एक कार्ड और ले लूँगी। No contact situation, true intention viewers के पार्टनर्स। बाबा रे बाबा, ऑफर करना चाहते हैं, कंफ्यूज्ड हैं। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में कंफ्यूज्ड हैं, लेकिन आपके तरफ ये बढ़ना भी चाहते हैं, सेलिब्रेट करना चाहते हैं, लेकिन इस वक्त आपके पार्टनर के मन में है, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है कि अगर आपने रिजेक्ट कर दिया तो ये पूरी तरह बिखर जाएँगे। और वैसे भी आपके लिए इमोशंस काफ़ी है, प्यार ऑफर करना चाहते हैं, लेकिन ये काफ़ी इस वक्त लॉसेस से गुजर रहे हैं। आपकी यादें उन्हें बहुत तड़पा रही है, रुला रही है। और कभी-कभी ऐसा भी लगता है कि बात तो करना चाहते, कभी-कभी इन्होंने ही आपको हर्ट किया है, आपको ही रिजेक्ट किया है, या आपके प्यार को, ऑफर को ठुकराया है, अपने ईगो, अपने नेचर की वजह से आपका इन्होंने दिल तोड़ा है। तो आज आपके पार्टनर जिस तरह के लॉसेस से हैं, आज आपको ढूंढ रहे हैं, आपको अपनी ज़िंदगी में वापस लाना चाहते हैं, प्यार ऑफर करना चाहते हैं, अपने इमोशंस के साथ अपने प्यार को ऑफर करना चाहते हैं, लेकिन जिस तरह की वाइब्रेशन है वो अभी इस वक्त कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हैं। लेकिन आपको अपनी ज़िंदगी में लाना चाहते हैं, प्यार ऑफर करना चाहते हैं, लेकिन मन में थोड़ा कंफ्यूजन है कि इन्होंने अगर आपको हर्ट किया है तो क्या आप उनके प्यार को एक्सेप्ट करोगे या रिजेक्ट कर दोगे। तो ये नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन वालों की एनर्जी है। प्यार ऑफर करना चाहते हैं, आपको अपने दिल की बात शेयर करना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी में वापस लाना चाहते हैं। डार्क एनर्जी है, लेकिन आपको प्यार करते हैं। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन, इमोशंस काफ़ी फ्लो कर रहे हैं आपके लिए, कप्स की वाइब्रेशन है, ठीक है। तो ये है आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएँ। God bless you, thank you.